हमारा पहला सवाल है, भारत की सबसे लंबी ट्रेन कौन सी है? दोस्तों इसका आंसर अगर आप पहले से जानते हैं तो comment बॉक्स में अपना आंसर comment करें। इसके लिए आपको दिए जाएंगे पाँच सेकंड। अगर आपको ज़्यादा वक्त चाहिए तो वीडियो को रोक सकते हो, लेकिन दोस्तों comment जरूर करें जिससे आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। इसका सही आंसर है शेषनाग एक्सप्रेस। दूसरा सवाल है, किस पेड़ की लकड़ी सोने से भी ज़्यादा महंगी होती है? इसका सही आंसर है लाल चंदन की लकड़ी। तीसरा सवाल है, मछली किस अंग की सहायता से सांस लेती है? दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल सवाल हैं इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि इस वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिलने वाली है। इसका सही आंसर है गलफड़ों से। चौथा सवाल है, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? दोस्तों अभी तक आपने एक भी सवाल का जवाब comment नहीं किया है तो अपना जवाब comment जरूर करें। इसका सही आंसर है चार वर्षों के बाद। पांचवा सवाल है, किस देश में गंदी कार चलाने पर जुर्माना देना पड़ता है? इसका सही आंसर है दुबई में। छठवां सवाल है, विश्व की प्रथम रेल किस देश में चली थी? इसका सही आंसर है इंग्लैंड में। सातवां सवाल है, उगते सूरज की भूमि किस देश को कहा जाता है? दोस्तों हमारी वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेज मिले तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप पर, सोशल मीडिया पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे आपके दोस्तों को भी थोड़ी नॉलेज मिल जाएगी। इसका सही आंसर है जापान देश को। आठवां सवाल है, झीलों की नगरी किस शहर को कहा जाता है? दोस्तों आंसर देखने से पहले आंसर comment किया करें, बाद में आंसर देखा करें, जिससे आपकी प्रैक्टिस होगी। इसका सही आंसर है उदयपुर को। नौवां सवाल है, किस पेड़ को काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो रोज सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो आपको रोज सबसे पहले देखने को मिलती रहें।
इसका सही आंसर है मैट्रिक ट्री। दसवां सवाल है, किस जीव का सिर कट जाने पर भी वह कई दिनों तक जीवित रहता है? इसका सही आंसर है कॉकरोच। तो दोस्तों आप इनमें से कितने आंसर सही दे पाए हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, इससे भी अच्छी नॉलेजफुल वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। तो जब तक चैनल से जुड़े रहें, खुश रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत।